Hi everyone welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ ये ग्लिटरी मेकअप लुक जिसको आप मेहंदी ब्राइड पे भी कर सकते हैं या फिर जो ब्राइडल होती है ना वो भी इस लुक को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ना आपको टेप लगा लेना है और बेस का मेकअप मैंने यहाँ पे पहले कंप्लीट कर लिया है, तो चलिए अभी स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ब्राउन कलर का शेड लिया है और उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ क्रीज एरिया पे। आपके पास जो भी आई शेडो पैलेट है ना आप उसमें से ले सकते हो, ठीक है। ज़रूरी ये नहीं है कि मैं यहाँ पे कौन सा आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो भी आई शेडो पैलेट है अफोर्डेबल में आजकल बहुत सारे पैलेट आते हैं, तो उसमें ना लाइट ब्राउन कलर का शेड जो भी होगा ना तो वो शेड आपको लेना है एंड then उसको ब्लेंड करते जाना है ट्रांजिशन एरिया पे एंड आउटर कॉर्नर पे, ठीक है। उसके बाद आपको लेना है एक ब्लैक कलर का शेड, उसको हम अप्लाई करेंगे आउटर कॉर्नर पे। और ध्यान ये रखना है आपको कि क्रीज एरिया के ऊपर जो है ना डार्क कलर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, वरना वो आई मेकअप जो है ना बहुत ही ज़्यादा गंदा दिखता है। तो क्रीज एरिया जहाँ पे आई फोल्ड हो रही है ना उसके ऊपर बिल्कुल भी कलर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जहाँ पे मैंने अभी आपको दिखाया है एंड then उसको बहुत अच्छे से हम ब्लेंड कर रहे हैं। आप देख ही सकते हो किस तरह से मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ। उसके बाद ना ग्रीन सिमरी शेड मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि जो कलर जो मेरे पास ग्रीन शेड था ना उसका लाइटर शेड था, तो इसलिए मैंने ब्लैक शेड इसलिए अप्लाई किया, वो ग्रीन जो है ना वो थोड़ा सा डार्क हो सके, ठीक है। एंड then इसको हम थोड़ा थोड़ा करके अप्लाई करें एंड आपको ये ध्यान देना है कि मैं इसको भी जो है ना क्रीज एरिया के ऊपर नहीं लेके जा रही हूँ। एंड then इसको भी मुझे बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है, आप देख सकते हो। और इसके बाद जो ग्रीन शेड मैंने अप्लाई किया था ना उससे थोड़ा सा लाइटर शेड लिया है एंड उसके बगल में मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ और उसको भी बहुत अच्छे से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। जैसा कि आप देख सकते हो, आपको ब्लेंडिंग बहुत ही अच्छी रखनी है। जितनी अच्छी आप ब्लेंडिंग रखोगे ना आपका आई मेकअप उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा। उसके बाद ब्राउन गोल्डन शेड होता है ना वो वाला शेड मैंने लिया है एंड then उसके बगल में मैं यहाँ पे अप्लाई कर लिया है। और उसके बाद लाइट पिंक कलर का शेड मैंने लिया है, इनर इनर कॉर्नर से ऊपर तक लेके गई हूँ आई बॉल एरिया तक, ठीक है। इस ये स्टेप करने से क्या होता है ना कि आपके आईज़ जो है ना वो बहुत ही खुली खुली लगती है। और अगर आपकी छोटी आईज़ है ना और अगर ये वाला स्टेप आप करोगे ना तो आपकी आईज़ जो है ना वो बड़ी लगना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्राउन को हाईलाइट कर रही हूँ एंड वाइट काजल अप्लाई कर रही हूँ एन वाई वे का, जो कि आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे टेप निकाल रही हूँ, आप देख सकते हो कितना परफेक्ट सा आई मेकअप लुक हो गया है। उसके बाद मैं यहाँ पे कंसीलर अप्लाई कर ले रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पाउडर से भी सेट कर लिया था, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे ग्लिटर अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने दो तीन ग्लिटर को मिक्स करके अप्लाई किया है। तो अभी मैं यहाँ पे ब्राउन कलर का शेड लगा रही हूँ लोअर लास्ट लाइन पे एंड यहाँ पे मैं लाइनर अप्लाई कर रही हूँ सिंपल सा, बस अभी आई लैश लाइन को फॉलो करूँगी एंड then एक लाइन अच्छे से क्रिएट कर लूँगी, ठीक है। और इनर कॉर्नर पे मैंने यहाँ पे विंग भी निकाल लिया है। तो कैसा लगा फाइनल लुक आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। सो वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा यार, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। आप लोग वीडियो को फुल वॉच करते हो, सब्सक्राइब भी करते हो चैनल को, लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इससे भी अच्छे वीडियो के साथ। सो चलिए।